को कैसे हैं आप? और मैं विनय गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने favourite channel Kjb science easy learning. खूब अच्छी तरह से आप पढ़ रहे होंगे बच्चा लोगों, और आज हम बहुत अच्छी तरीके से बोर्ड एग्जाम्स की तैयारी कर रहे होंगे बच्चा लोगों। तो चलिए आज हम आपके लिए लाए क्लास टेंथ साइंस का बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर बच्चा लोगों, और इतना इम्पोर्टेंट है कि वो आपके पेपर में काफ़ी अच्छे वेटेज लाएगा। ओके, तो चलिए बच्चा लोगों, कार्बन कंपाउंड चैप्टर का नाम शुरू कर रहे हैं। इसकी हर लाइन को ढंग से पढ़ रहे हैं, सीखना ढंग से। Carbon is found in the atmosphere, inside the earth crust and in all living organism. सबको पता होना चाहिए, अर्थ क्रस्ट के अंदर भी पाया जाता है और लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर भी होता है। Carbon is present in fuels like wood, coal, charcoal, petroleum, coke, natural gas, biogas etcetera. Clear? पक्का? Carbon is present in compounds like carbonates and hydrogen carbonates. Carbonates में भी पाया जाता है और हाइड्रोजन कार्बोनेट्स में भी पाया जाता है, है ना। ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं। कैसे कंपाउंड होते हैं? Inorganic. Carbon is found in free state as diamond, graphite and fullerenes. Diamond है वो ग्रेफाइट्स, फ्लोरीन्स, कार्बन, इन तीनों एलोट्रॉप्स कहते हैं ना, कार्बन के एलोट्रॉप्स। एलोट्रॉप्स तो आप जानते होंगे बच्चा लोगों। एलोट्रॉप्स क्या होते हैं बच्चा लोगों? एलिमेंट्स की डिफरेंट फॉर्म्स। याद रखिए, एलिमेंट शो करता है एलोट्रॉप्स, एटम नहीं करते, कंपाउंड नहीं करते। कौन शो करता है? एलिमेंट। तो एक एलिमेंट्स की डिफरेंट फॉर्म्स जिनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या हो बच्चा लोगों डिफरेंट, बट केमिकल प्रॉपर्टीज क्या हो same. Clear? Earth crust contain 0.02% of carbon as minerals. Okay, and atmosphere है 0.03% ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड गैस। तो चलिए शुरू करते हैं कार्बन के साथ बच्चा लोगों। कार्बन एक नॉन मेटल है, और नॉन मेटल है तो कैसे करेगा, क्या करेगा, इधर देखेंगे। इधर एटॉमिक नंबर सिक्स होता है। ओके बच्चा लोगों, तो सिक्स है इसलिए इसका कॉन्फ़िगरेशन होगा के टू एल फोर। ओके पक्का फोर इलेक्ट्रॉन इसकी आउटर मोस्ट शेल में, इसलिए इसको फोर इलेक्ट्रॉन्स ही गेन या लूज करने होते हैं स्टेबिलिटी को अटेन करने के लिए। अब विनय सर चार इलेक्ट्रॉन लूज या गेन कर सकता है, तो विनय सर बट एक कार्बन तो कभी चार इलेक्ट्रॉन्स लूज नहीं करता। एक नंबर का क्वेश्चन ए आर आ सकता है इसमें। क्यों? क्योंकि इसके न्यूक्लियस में छः प्रोटॉन तो होते ही हैं, और जब आप चार इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा तो दस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, और दस इलेक्ट्रॉन को होल्ड करना बहुत टफ होता है, इसलिए कभी भी सी फोर नेगेटिव नहीं बनाएगा। ये बोर्ड में इस साल क्वेश्चन आया था, आ सकता है दोबारा से। Carbon can not lose four electrons, और फोर इलेक्ट्रॉन लूज भी नहीं कर सकता कार्बन। कार्बन फोर इलेक्ट्रॉन लूज भी नहीं कर सकता क्योंकि लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए होती है बच्चा लोगों को फोर इलेक्ट्रॉन्स को निकालने के लिए, इसलिए सी फोर पॉजिटिव भी नहीं बनाएगा। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट डाल देना। आज ट्वेल्थ के पेपर में भी बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आए हैं जो लास्ट ईयर भी आए थे, तो ऐसा कोई रूल नहीं है कि जो लास्ट ईयर आया हो वो इस साल ना आया हो।
ओके, तो चलिए, तो बच्चा लोगों नेक्स्ट है कार्बन कैन शेयर। तो ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट, एक नंबर का आएगा। Carbon can share its valence electron with other carbon और with atoms of other elements. Carbon जो होता है वो केवल इलेक्ट्रॉन्स की क्या कर सकता है, शेयरिंग, इसलिए कौन सा बॉन्ड बनाएगा बच्चा लोगों, कोवलेंट बॉन्ड बनाएगा। So it forms covalent bond. एक नंबर का क्वेश्चन आएगा पक्का कि why carbon forms covalent bond, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन्स की केवल क्या कर सकता है, ओके, शेयरिंग कर सकता है, पक्का। ओके बच्चा लोगों, तो याद रखिए एक नंबर का क्वेश्चन पक्का आ रहा है पेपर में कि why carbon form covalent bond. तो कार्बन केवल इलेक्ट्रॉन्स की क्या कर सकता है, शेयरिंग, जिससे कि वो स्टेबिलिटी को एक्वायर कर ले। ओके, फोर इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करता है। कोवलेंट बॉन्ड क्या होते हैं, the bond which is formed by the sharing of electrons. जो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से बनते हैं उन्हें कौन से बॉन्ड कहते हैं, कोवलेंट बॉन्ड। पूछ सकता है the compound which are formed by the sharing of electrons are called covalent compounds, उन्हें क्या कहते हैं, कोवलेंट कंपाउंड्स। चलिए तो कुछ एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे एच टू है, एच का सबको पता है, एच के आउटरमोस्ट में एक इलेक्ट्रॉन होता है, और तो दूसरा एच भी कहेगा मेरे भी एक है, तो भैया हम तो दो ही कर सकते हैं, हम आठ नहीं कर सकते विनय सर, तो इसके भी दो हो गए, इसके भी दो हो गए। देखिए इस तरह से एच सिंगल बॉन्ड एच बन गया। पक्का आ सकता है पेपर में, बहुत इंपॉर्टेंट है, पक्का आ गया। सिंगल बॉन्ड क्या होता है, the covalent bond which is formed by the sharing of one pair of electron is called single bond. One pair of electron यानी कि टू इलेक्ट्रॉन्स बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, टू इलेक्ट्रॉन। अब आता है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल। अब ऑक्सीजन के आउटरमोस्ट में सिक्स इलेक्ट्रॉन है, सिक्स है तो ऑक्सीजन क्या करेगा बच्चा लोगों कि छः, तो उसे दो की शेयरिंग करनी होगी तभी तो आठ होंगे, तो दो को सामने रखेगा और चार को छुपा देगा वो, है ना। इसी तरह दूसरा वो भी कहेगा कि भैया मैं दो को सामने रखता हूँ और चार को छुपा देता हूँ, इक्वल शेयरिंग होती है ना, इक्वल शेयरिंग। अगर इसने दो की करी तो ये भी दो की करेगा। क्लियर, पक्का। तो बच्चा लोगों इसके कितने हो गए, देखिए ये डायग्राम बना हुआ है, और ये देखिए दो दो चार दो छः और दो आठ, ये हो गए इसके, क्लियर। और इस तरह इसके भी आठ हो गए। सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब आपने देखा डबल बॉन्ड बन गया चार इलेक्ट्रॉन्स के साथ, और दिस इज ओ टू। जो बचे रह गए इलेक्ट्रॉन्स इन्हें हम लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं, और जो शेयर्ड होते हैं इन्हें हम बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। क्लियर, पक्का। चलिए इसी तरह डबल बॉन्ड कब बना? जब sharing of two pair of electron, two pair of electron मतलब फोर इलेक्ट्रॉन्स का हो। चलिए नाइट्रोजन मॉलिक्यूल भी देख लेते हैं, पेपर में आता है, वेरी इंपॉर्टेंट डाल देंगे। और पाँच है तो पक्का नाइट्रोजन को पाँच हैं तो तीन शेयरिंग करने होंगे, तीन सामने रख दिए और दो छुपा दिए, क्लियर। तो इसके आठ हो गए और इसके भी आठ हो गए, पक्का। N triple bond N, this is eight. सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है? पक्का पक्का आया बच्चा। The covalent bond which is formed by the sharing of three pair of electron, three pair मतलब सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। सबको आगे मेरे बच्चों। अब कुछ प्रॉपर्टीज आ रही हैं पेपर में, इंपॉर्टेंट डाल देना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। तो देखते हैं बच्चा लोगों कैसे होंगी ये प्रॉपर्टीज, इधर देखेंगे। तो they have strong bonds between the molecule but intermolecular forces are weak. याद रखिए मॉलिक्यूल्स के बीच में, मॉलिक्यूल्स के बीच में तो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होते हैं, बट इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस क्या होते हैं, वीक होते हैं। इसी वजह से उनके मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट्स लो होते हैं। पक्का ले लो बोर्ड में ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट कि why do covalent compounds have low melting and boiling points, because they have weak intermolecular forces. याद रखिए they are generally poor conductor of electricity because they do not have, very important, they do not have free ions और फ्री इलेक्ट्रॉन्स, फ्री इलेक्ट्रॉन्स। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिए वाटर में क्या होते हैं, इनसॉल्युबल, वाटर इनसॉल्युबल होते हैं। एक्सेप्शन भी है, कुछ कोवलेंट कंपाउंड वाटर में सॉल्युबल हो जाते हैं, एक्सेप्ट है बेटा लोगों शुगर, ग्लूकोज। याद रखना ये कोवलेंट है फिर भी वाटर में क्या होते हैं, सॉल्युबल होते हैं। क्लियर, पक्का। चलिए नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है बच्चा लोगों, वर्सेटाइल नेचर ऑफ कार्बन। तो reason for the formation of large number of carbon compound, एक नंबर का क्वेश्चन ले लो, पक्का आएगा, हंड्रेड परसेंट लिख दिया और हंड्रेड परसेंट लिख दिया मतलब पेपर में आ गया। क्लियर, ये याद रखिए। तो बच्चा लोगों कौन कौन सी दो प्रॉपर्टीज होती हैं जो कार्बन के बहुत सारे कंपाउंड्स पैदा करने में हेल्प करती हैं? तो पहली है कैटिनेशन और दूसरी है टेट्रावेलेंसी। एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है। कैटिनेशन का मतलब होता है सेल्फ लिंकिंग, वो the property of carbon element due to which its atom can join with other atom to form long carbon chain is called catenation. पक्का आ रहा है ये पेपर में, वेरी इंपॉर्टेंट। थ्री टाइप्स की चेन बन सकती हैं बच्चा लोगों, that is straight, that is branched और दैट इज रिंग। पक्का। The carbon carbon bond is very strong and stable, very important डाल देना, एक नंबर का क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट आता है। What why carbon shows maximum टेंडेंसी ऑफ कैटिनेशन, ये पक्का आएगा, पक्का, क्योंकि कार्बन कार्बन का जो बॉन्ड होता है, सिंगल बॉन्ड, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और स्टेबल होता है, इसी वजह से वो लार्ज नंबर ऑफ कंपाउंड्स बनाता है। नेक्स्ट नंबर पे इसके आता है silicon. Silicon also exhibits catenation, only up to 7 to 8 atoms join together to form compounds. These silicon compounds are unstable and very reactive. याद रखना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बोर्ड में काफी बार आया है। तो आता है कि कार्बन कार्बन में कैटिनेशन की टेंडेंसी सबसे ज़्यादा पाई जाती है, ए आर आ सकता है, मैं पक्का कह रहा हूँ। तो क्यों आ सकता है? इसलिए आ सकता है क्योंकि कार्बन कार्बन जो बॉन्ड होता है, सिंगल बॉन्ड, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और स्टेबल होता है। पक्का आएगा, लिख के ले लीजिए ए आर एस पर, पक्का। ओके, चलिए टेट्रावेलेंसी बच्चा लोगों, due to its large valency of 4, tetravalency, क्योंकि ये 4 इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करता है तो इसलिए इसकी वैलेंसी 4 होती है। Carbon can form covalent bond with 4 carbon atoms और atoms of other element like hydrogen, oxygen, nitrogen, sulphur, chlorine and many more atoms. Clear? और ये कार्बन की क्या दिखाई हुई है, 4 वैलेंसी दिखा दी है। Because of small size carbon can form strong bonds with other atom and these compounds are stable. Carbon के कंपाउंड्स क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं। पक्का पक्का आ गया। चलिए, तो याद रखना एक और बहुत अच्छी बात, सिलिकॉन के कंपाउंड्स होते हैं वो कैसे होते हैं, अनस्टेबल और वेरी रिएक्टिव। चलिए, तो पहले हम पढ़ने जा रहे हैं हाइड्रोकार्बन। पहला टॉपिक हाइड्रोकार्बन आ गया। और वो कंपाउंड्स बेटा, compound made up of carbon and hydrogen only is called hydrocarbon. बहुत जल्दी जल्दी पढ़ा रहा हूँ क्योंकि इजी टॉपिक है। The most important natural source, एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है कि इनका नेचुरल सोर्स क्या होता है, पेट्रोलियम और क्रूड ऑयल। पेट्रोलियम और क्रूड ऑयल से एक नंबर का ले लीजिए, इंपॉर्टेंट डाल दीजिए, कल पक्का एमसीक्यूज में एक क्वेश्चन आ सकता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Two types of hydrocarbon, saturated and unsaturated. Clear? Saturated hydrocarbon, saturated क्या होते हैं, एल्केन्स, और जिनमें carbon atoms connected by only single bond. देखिए सिंगल बॉन्ड से कनेक्टेड, मीथेन और इथेन एग्जांपल दिए हुए हैं। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन वो हाइड्रोकार्बन होते हैं जिनमें two carbon atoms are joined by double bond और ट्रिपल बॉन्ड। डबल बॉन्ड वाले होते हैं एल्कीन्स और ट्रिपल बॉन्ड वाले होते हैं एल्काइंस। क्लियर? एल्कीन्स क्या होते हैं बच्चा लोगों, वो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में two carbon atoms are connected by a double bond, जैसे मैंने एग्जांपल दिया इथीन का। Clear? C H two double bond C H two, ethene दो carbon, propene C H three C H double bond C H two, इनकी डॉट स्ट्रक्चर आएगी, आगे पढ़ेंगे। एल्काइंस जिनमें दो carbon atoms are connected by a triple bond, at least कम से कम एक तो होना चाहिए। तो एथाइन है, ये एथाइन का फॉर्मूला है, काफ़ी बार पेपर में आया है और सबको आता होगा। और दिस इज प्रोपाइन, इंपॉर्टेंट। अब बच्चे लोगों को एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गया इसका, आइसोमर्स। 100% कल ले लीजिए, कल मतलब जब भी पेपर होगा तब ले लीजिए। Organic compounds having the same molecular formula and different structures are known as isomers. Isomerism is possible with hydrocarbon having 4 or more carbon atoms. Isomerism केवल उन्हीं कंपाउंड्स में पाई जाती है जिनमें चार या चार से ज़्यादा एटम होते हैं, तीन तक नहीं पाई जाएगी क्योंकि उनकी और ज़्यादा स्ट्रक्चर नहीं बन सकती है। क्लियर? ब्रांचिंग होने के लिए कम से कम चार कार्बन होने चाहिए। तो ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा आइसोमर्स ऑफ ब्यूटेन। हमने क्या किया है, पहले वाले में चार कार्बन सीधे सीधे लगा दिए और आप देख रहे होंगे नॉर्मल ब्यूटेन बन गया। नॉर्मल ब्यूटेन को वो एन ब्यूटेन भी कह सकता है, पक्का। आइसोब्यूटेन तीन तो सीधे सीधे लगे हुए हैं, एक दो तीन और एक इधर लगा है, पक्का। डंडे मार लेंगे, थ्री एक तीन तीन। Okay, the name of this is isobutane, common name बहुत इंपॉर्टेंट है इसका, two methyl sorry IUPAC name है टू मिथाइल प्रोपेन, पक्का आ रहा है पेपर में, याद रखिए। और हंड्रेड परसेंट लिख दिया मैंने, जरूर आएंगे पक्का। चलिए नेक्स्ट आइसोमर्स ऑफ पेंटेन, दोनों में से रेस होती है, किसके आते हैं, ये भी हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है। पेंटेन के तीन आइसोमर्स होंगे, पहला कौन सा होगा, एन पेंटेन, एक दो तीन चार पाँच, डंडे पूरे कर लेंगे, बिना डंडे के मत बनाना, जीरो मिलेगा। आइसोपेंटेन एक दो तीन चार और एक ब्रांच, और नियोपेंटेन एक दो तीन और ऊपर नीचे ब्रांच, डंडे खुद पूरे कर लेंगे आप पक्का, सबके नाम है। ये एन पेंटेन था, ये आइसोपेंटेन है और this is neopentane. Clear, this is neopentane. इनके आईयूपीएसी नेम लिख दूं मैं, this is pentane, this is two methyl butane और this is तीन की चेन है, two comma two di methyl propane. सबको आगे मेरे बच्चों, बहुत अच्छा। आइसोमर्स ऑफ हेक्सेन पूछता नहीं है बट फिर भी मैंने दिए हुए हैं, ढंग से देख लेना। यहाँ पे आपने देखा होगा छः सीधे सीधे लगा दिए एन हेक्सेन, यहाँ पे पांच सीधे हैं, एक ब्रांच है, और यहाँ पे जो ब्रांच थी वो सेकंड नंबर पे थी, यहाँ पे ब्रांच थी थर्ड नंबर पे, तो नाम में क्या अंतर आ जाएगा, this is two methyl pentane. Okay, और बच्चा लोगों this is three methyl pentane. अच्छा, इसका नाम चार की चेन रह गई, चार की चेन, इसका नाम क्या होगा, two comma two di methyl butane, पक्का आ रहा है ना। अच्छा, इसका नाम क्या होगा, चार की चेन है बट एक टू पे लगा एक थ्री पे, two comma three di methyl butane. तो ये आइसोमर्स से किसके, हेक्सेन के। सबको आ गया, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था आइसोमर्स, पक्का पेपर में आएगा। सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा, जल्दी जल्दी बोलिए, फटाफट से बोलिए बच्चों, है ना। चलिए आगे की ओर मूव करते हैं। साइक्लिक हाइड्रोकार्बन इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आता है। Hydrocarbon in which the carbon atoms are arrange in the form of ring are called cyclic hydrocarbon. Cyclic hydrocarbon में भी सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड। एग्जांपल दिया हुआ है साइक्लिक हाइड्रोकार्बन के साइक्लोप्रोपेन, जिनका जनरल फार्मूला होता है C N H two N. याद रखिए एल्कीन से शेयर करता है। और this is cyclopropane, आपको आता होगा, ओके, डंडे खुद मार लेंगे। ओके, साइक्लोब्यूटेन, इसको ऐसे भी बना सकते हैं। सबको आ रहा है ना, जल्दी जल्दी कर रहा हूँ मैं। ओके, साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सेन को बच्चा लोगों ऐसे भी बना सकते हैं, एक हेक्सागन दिखा सकते हैं। सबको आया? चले, example of unsaturated cyclic hydrocarbon, very important डाल देना, पक्का पेपर में आता है, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन है। बेंजीन में alternate single and double bond होते हैं, बना के दिखा रहा हूँ। That is एक सिक्स कार्बन की रिंग बनाई है, एक सिक्स कार्बन की रिंग है, double single double single double. Okay, this is C six S six. अगर आप इसे खोल के बनाएंगे तो इस तरह से बन जाएगी, एक ही बात है दोनों। सी आप पूछ सकता है इसमें कितने डबल बॉन्ड है और कितने सिंगल बॉन्ड है, पक्का पेपर में एक नंबर का क्वेश्चन आएगा। डबल बॉन्ड कितने हैं, थ्री, और सिंगल बॉन्ड आएंगे one two three four five six seven eight nine, nine आएंगे सिंगल बॉन्ड। सबको आया मेरे बच्चों, सिंगल बॉन्ड नाइन, पक्का। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा रहा हूँ मैं इस चैप्टर का, काफ़ी बार पेपर में आया है। चलिए बच्चों लोगों नेक्स्ट आ गए फॉर्मूलेज हैं। मीथेन का सी एच फोर, ईथेन का C two H six, propane का याद रखिए होमोलोगस सीरीज है, कितने का डिफरेंस होगा सी एच टू ग्रुप का, ये इनकी स्ट्रक्चर है, आपको आनी चाहिए पक्का। चलिए फंक्शनल ग्रुप्स और important topic functional group very important डाल दीजिए, very important. An atom or group of atom which makes a carbon compound reactive and decides its property is known as functional group. बहुत इंपॉर्टेंट। एक एटम या एटम का group which makes a carbon compound reactive and decides its property. Atom और एटम का ग्रुप जो कि कार्बन कंपाउंड को रिएक्टिव करे और उसकी प्रॉपर्टीज को डिसाइड करे, क्या कहलाएगा, फंक्शनल ग्रुप। एक नंबर का पूछ सकता है। अब, अब सुनना, आपको पता है हाइड्रोकार्बन में हमने क्या पढ़े थे, हाइड्रोजन और कार्बन था। यहाँ पे कह रहा है the elements which can replace hydrogen atom are known as hetero atom, जैसे halogen, oxygen, nitrogen, sulphur. Important डाल देना, एक नंबर का आएगा हेट्रो एटम्स क्या होते हैं। तो हेट्रो एटम्स फंक्शनल ग्रुप देखते हैं। हेलो, हेलो का मतलब सी एल और बी आर आ जाए। ओके, एल्कोहल ओ एच, ये याद रखने हैं। Aldehyde C H O, C H O चो चो, कीटोन सी ओ, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये बीच में होता है हमेशा। Okay, carboxylic acid C W H, ऐसे भी लिख सकते हैं, एक ही बात है। क्लियर पक्का। तो बच्चा लोगों नेक्स्ट टॉपिक है बहुत important, homologous series. Homologous series definition very important डाल दीजिए, पक्का आती है। Homologous series is a group of organic compounds having similar structure and similar chemical properties. एक नंबर का ए आर ले सकते हैं इस पे पक्का। Having similar structure and similar chemical properties in which successive compound differ by CH2 unit, CH2 unit या 14U molecular mass, पक्का CH2 का 14U आएगा मॉलिक्यूलर मास। तो all member can be represented same general formula, general formula same होगा। Adjacent member differ by CH2 unit, ये पक्का ले लीजिए, तीन नंबर का क्वेश्चन कि what is homologous series, write two और थ्री और four characteristics. Next characteristics, adjacent members differ by a molecular mass of 14U, और show a gradual changes in physical properties. Chemical properties same रहेंगी, ए आर ले लीजिए इस लाइन पे, chemical property remain same but physical properties में क्या आते हैं, चेंजेस। तो आइए कुछ एग्जांपल्स दिए हुए हैं होमोलोगस सीरीज के। जो एल्कीन है, एल्कीन है सॉरी, एल्कीन का general formula C N H two N plus two, clear. N की जगह कुछ भी रख सकते हैं, हमने एन की जगह वन रखा तो सी एच फोर, टू रखा C two H six, C three H eight, पक्का आता है। इनकी डॉट स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट आती है, जो मैंने कराई है आपको आती होंगी। एक डंडा उठाना है, दो बिंदी लगाना है, सिंपल। एल्किन्स के बाद एल्किन्स की होमोलोगस सीरीज आ रही है। जनरल फॉर्मूला बोलिए क्या होता है बच्चा लोगों, C N H two N. Example C two H four, C three H six, C four H eight. Ethene, this is the structure of ethene, पक्का आती है पेपर में। इसमें पूछ सकता है कितने सिंगल और डबल बॉन्ड है, एक दो तीन चार, चार सिंगल एक डबल, क्लियर। नेक्स्ट है बच्चा लोगों एल्काइन। एल्काइन का जनरल फॉर्मूला बोलिए क्या होता है, C N H two N minus two, formula है C two H two, C three H four, C four H six. इसमें दो कार्बन एथाइन हो गया, C triple one C H H, पक्का आ रहा है बच्चा लोगों, हमेशा कॉर्नर पे ट्रिपल बॉन्ड लगाइए आप। एल्कोहल्स आ गए, एल्कोहल्स का जनरल फॉर्मूला क्या होता है, C N H two N plus one O H. N की जगह वन रखा तो C H three O H, नाम होगा मीथेनॉल, क्योंकि एक कार्बन मीथेनॉल। इनका आईपीएसी नेम का फंडा होता है एल्कोहल, एल्क की जगह एल्केनॉल होता है, एल्केनॉल, बस एल की जगह चेंज करनी है, एल की जगह मीथ, मीथेनॉल, ईथ दो कार्बन इथेनॉल, प्रॉप प्रोपेनॉल तीन कार्बन, ब्यूट ब्यूटेनॉल चार कार्बन, पेंट पेंटेनॉल पाँच carbon, pentanol. Structure very important और E D S are very important, you know very well. Aldehydes आ गए बच्चे लोगों, एल्डिहाइड्स का general formula C N H two N plus one C H O. पहला मेंबर जो शुरू होता है इनका एल्डिहाइड्स का एन इक्वल्स टू जीरो से, बट आप दिखाएँगे नहीं, वो रफ में करेंगे N equals to zero, direct लिख देंगे एस सी एच ओ। इसका नाम मीथेनल, क्योंकि एक ही कार्बन है। इनका आईपीएसी नेम का फंडा होता है एल्केनल, बस एल की जगह कार्बन, दो कार्बन का C H three C H O, तीन कार्बन का प्रोपेनल। पक्का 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 पक्का। कीटोन्स का जनरल फॉर्मूला वैसे हमारे सिलेबस में नहीं है, बट फिर भी बता दे रहा हूँ, C N H two N O, clear. तो शुरुआत तीन कार्बन से होगी, पक्का। C H three C O C H three, इसको प्रोपेनॉन भी बोल सकते हैं या प्रोपेन टू ऑन भी बोल सकते हैं, याद रखिए। इसका कॉमन नेम बहुत फेमस है एसीटोन। क्या नाम है? Acetone, clear. This is butanone या ब्यूटेन टू ऑन, कोई कॉमन नेम की काम नहीं है हमें, ब्यूटेन टू ऑन।
ओके, और पेंटेनॉन, पेंटेन टू ऑन और थ्री ऑन दोनों बन सकते हैं। अब हमसे कहेगा इधर देखिए C H three C H two C H O, इसका formula C three H six O, और इसका भी देखिए आप C H three C O C H three C three H six O. Vinay sir दोनों का मॉलिकुलर फार्मूला सेम है, बट दोनों का फंक्शनल ग्रुप अलग है। दिस इज एल्डिहाइड और दिस इज कीटोन। याद रखिए both are functional group isomers. एक नंबर का एमसीक्यू आ सकता है। सबको आया कि नहीं आया जल्दी बताइए, पक्का आया? चलिए नेक्स्ट आते हैं आपके कार्बोक्सिलिक एसिड। कार्बोक्सिलिक एसिड बच्चे लोगों को general formula C N H two N plus one C W H, और एन इक्वल टू पहला मेंबर जीरो से स्टार्ट होता है, तो S C W H formic acid कहते हैं, चींटियों में पाया जाता है, सबको पता होगा। कॉमन नेम मीथेनोइक एसिड, क्योंकि इनका फंडा होता है एल्केनोइक एसिड। कौन सा एसिड? एल्केनोइक। एल्क एक कार्बन, मीथेनोइक। याद रखिए दिस इज दो कार्बन, इथेनोइक एसिड, गलती मत करना। और दिस इज प्रोपेनोइक, एक दो तीन कार्बन, ग्रुप का कार्बन भी काउंट करते हैं। याद रखिए इथेनोइक एसिड का नाम होता है एसिटिक एसिड और ये विनेगर में पाया जाता है, सबको पता होना चाहिए। चलिए तो ये थे आपके कुछ आईपीसी नेम, इन्हीं में से आने चाहिए पेपर में। चलिए नेक्स्ट आता है chemical properties of carbon compounds, the most important topic, most important topic पक्का आता है, सबको आ रहा है। चलिए तो कंबशन सबको पता है, जब भी किसी चीज को जलाते हैं CO2 और वाटर बनाते हैं और संग में हीट लाइट निकालते हैं, तो carbon burns in oxygen to give CO2 and large amount of heat and light energy. C plus O two, C O two plus heat plus light, very important, very important, clear पक्का। On burning carbon compound release large amount of heat and light with CO two and H two O. देखिए मीथेन के संग और ये इथेनॉल, इसलिए मीथेन और इथेनॉल किसकी तरह काम आते हैं, फ्यूल्स की तरह काम आते हैं। एक नंबर का क्वेश्चन है, ए आर आ सकता है। तो इसलिए मीथेन क्यों फ्यूल के काम आता है, क्योंकि बर्न करने पे लार्ज अमाउंट ऑफ हीट और लाइट, सी ओ टू और एच टू ओ। इथेनॉल क्यों काम आता है फ्यूल के, क्योंकि बर्न करने पे हीट एंड लाइट और सी ओ टू और H two O. Saturated hydrocarbons on burning gives clean blue flame, क्योंकि उनमें कार्बन की परसेंटेज क्या होती है, less, less percentage of carbon. Unsaturated hydrocarbon gives yellow and smoky flame, very important, क्योंकि इनमें परसेंटेज ऑफ कार्बन क्या होती है, ज़्यादा। In limited supply of air even saturated hydrocarbon gives yellow smoky flame. क्यों विनय सर? जैसे केरोसिन है, केरोसिन विनय सर स्टोव में तो ब्लू फ्लेम के साथ जलता है, स्टोव ब्लू फ्लेम, और बट लैंप में येलो फ्लेम के साथ। ऐसा क्यों विनय सर? क्योंकि स्टोव में सफिशिएंट सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन मिलती है, आपका जो फ्यूल होता है पूरी तरह बर्न होता है और कैसी फ्लेम पैदा करता है, क्लीन ब्लू। और लैंप में येलो फ्लेम पैदा होती है क्योंकि वहाँ पे एयर की सप्लाई प्रॉपर नहीं होती है। सबको आया कि नहीं आया? पक्का आ गया कंबशन। नेक्स्ट रिएक्शन आ रही है oxidation reaction, very important. Oxidation important. Alcohols can be oxidise, ये वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, आगे एल्कोहल्स में भी पढ़ते हैं, पक्का आएगी, हंड्रेड परसेंट ले लेना इसको। Alcohol can be oxidise, this is ethanol है, दो कार्बन है, ऑक्सीडाइज किया, ऑक्सीडाइज मतलब ओ से रिएक्शन करा दी। कौन कौन हो सकता है यहाँ पे oxidising agent? Alkaline K M N O four, that is potassium permanganate, और acidified potassium dichromate K two C R two O seven. क्या पैदा होगा? C S three C W H. बहुत इंपॉर्टेंट डाल देना, प्लस एच टू ओ। ये रिएक्शन तो पक्का आ रही है, पक्का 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 पक्का। आप कहेंगे कि ये रिएक्शन क्यों ऑक्सीडेशन रिएक्शन है मैंने सर, क्योंकि इथेनॉल में एक ही ऑक्सीजन था और इसका प्रोडक्ट जो बना है कार्बोक्सिलिक एसिड में दो दो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन ऐड हो गई, ऑक्सीजन के ऐड होना क्या कहलाता है? ऑक्सीडेशन। यहाँ पे देखिए कितनी अच्छी बात है, एक नंबर का क्वेश्चन। एल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट और acidified potassium dichromate can add oxygen. जो ऑक्सीजन मैंने ये वाली ऐड की है ना, वो यहाँ से निकली इन दोनों से, तो starting material, hence they are known as oxidising agent. Clear? तो ये कौन सी रिएक्शन थी? ऑक्सीडेशन। नेक्स्ट आती है एडिशन रिएक्शन। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, केवल अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन एडिशन रिएक्शन देते हैं, जैसे एल्कीन्स और alkynes. In addition reactions unsaturated hydrocarbons are converted to saturated, मतलब डबल और ट्रिपल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाते हैं। Addition reaction takes place only in the presence of catalyst such as nickel और पैलेडियम, और भी लिख दे रहा हूँ पीटी प्लेटिनम, एनआईपीटी और पीडी। एडिशन रिएक्शंस एक नंबर की डेफिनेशन आ सकती है तो इसे बॉक्स में डाल देते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट डाल देंगे, इधर देखेंगे। Addition reactions are reaction in which unsaturated hydrocarbon adds hydrogen in presence of catalyst such as nickel, palladium to give saturated hydrocarbon. पक्का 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 बच्चा लोगों, इस प्रोसेस का नाम होता है हाइड्रोजनेशन, ये लिखा हुआ है। The addition of hydrogen to an unsaturated hydrocarbon to obtain a saturated hydrocarbon is called hydrogenation. Double bond से सिंगल बॉन्ड बन गया। ये रिएक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी बार पेपर में आई है, पक्का। चलिए एडिशन रिएक्शन इस कहाँ पे काम आती है? एडिशन रिएक्शन, तो एडिशन रिएक्शन है वो वेजिटेबल ऑयल के हाइड्रोजनेशन में काम आती है, हार्डनिंग ऑफ वेजिटेबल ऑयल में काम आती है, वेजिटेबल ऑयल से वेजिटेबल घी। यहाँ पे आर जो है बच्चा लोगों वो एल्काइल ग्रुप है, आर डबल बॉन्ड सिंगल हो जाएगा, आर तो आर ही रहे, और एक एक डंडे इनके खाली हो गए, इन डंडों से क्या लग गई देखिए, इधर आ एच लग गई, इधर एच लग गई, सबको आया पक्का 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 पक्का। और वेजिटेबल ऑयल से क्या बन गया? वेजिटेबल घी। याद रखिए वेजिटेबल ऑयल लिक्विड होते हैं और वेजिटेबल घी सॉलिड होते हैं। Vegetable oil containing unsaturated fatty acids are good for health. Vegetable oil जैसे आप क्या कहते हैं बच्चा लोग, मस्टर्ड ऑयल है, ग्राउंड नट ऑयल है, ये सब हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं। आपने सफोला का ऐड देखा होगा, दिल तो बच्चा है जी, है ना। Vegetable oils containing unsaturated fat acids are good for health. Animal fats that is saturated fatty acids are harmful for our health. इसलिए वेजिटेबल घी कहते हैं कि कम खाना चाहिए, मोटा हो जाता है। चलिए next substitution reaction. Substitution reaction क्या कह रहा है, इधर देखेंगे बच्चा लोग, एक को हटाना दूसरे को लगाना, कौन देंगे इस रिएक्शन को? सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा, अब आप नहीं पढ़े वो आपकी गलती है। Saturate, uh, substitution reactions are the reaction in which one type of atom or group of atom take place of another. एक को हटाना है दूसरे को लगाना है, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कहलाना है, बोलो कहलाना है। चलिए, in presence of sunlight chlorine can replace hydrogen atom one by one. देखिए ये रिएक्शन है, देखिए सी एच, एक एच हट गया और इस एच की जगह कौन आ गया, सी एल आ गया। सी एल टू से रिएक्शन कराइए। अब यहाँ से एच निकलेगा, यहाँ से सी एल, क्या निकल गया, एच सी एल। सब्स्टिट्यूशन हो गया। इसका नाम जो बना दैट इज क्लोरोमीथेन, नाम पूछ लेता है, क्लियर। तो बच्चा लोगों को दो इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गए, एक हज़ार परसेंट इनमें से कुछ पेपर में आएगा पक्का, हज़ार परसेंट बोल रहा हूँ, क्लियर। तो चलिए पहले हम पढ़ते हैं इथेनॉल। इथेनॉल मतलब इथाइल अल्कोहल, मतलब C H three C H two O H. Liquid होता है रूम टेम्परेचर पे, use in medicine such as tincture iodine, cough syrup and many tonics. Very important tincture iodine. Tincture iodine क्या होता है, वैसे नाइन्थ क्लास का क्वेश्चन है। और this is ethanol. Ethanol मिला होता है किसमें बच्चा लोगों, आयोडीन में। Sorry, pure ethanol is called absolute alcohol, important डाल देना। Ethanol which contain five percent water is called rectified spirit. ये दोनों एक एक नंबर के क्वेश्चन है, पक्का पेपर में आते हैं, मैंने आपको लिखा दिए हैं, सबको आ गए होंगे। अब जो आ रही हैं रिएक्शंस वेरी इंपॉर्टेंट डालिए, हंड्रेड परसेंट मिलेंगी पेपर में। रिएक्शन विद सोडियम, एक टेस्ट होता है किसका, एल्कोहल का, टेस्ट ऑफ एल्कोहल। कैसे टेस्ट है बच्चा लोगों कि अगर हम एल्कोहल में इथेनॉल है, इथेनॉल की रिएक्शन किससे करा दें, सोडियम से, पक्का आएगी रिएक्शन। तो एन ए ने बोला एच से, तू हट जा मेरे प्लेस से, C H three C H two O N A, और प्लस कौन सी गैस निकल जाएगी, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन हमेशा कौन सी साउंड के साथ जलती है, पॉप साउंड, इसलिए हमें पता चल जाएगा कि पक्का इथेनॉल ने ही सोडियम से रिएक्शन की है। नेक्स्ट है बच्चा लोगों वेरी इंपॉर्टेंट, कल आएगी हंड्रेड परसेंट मतलब बोर्ड एग्जाम में। Ethanol reacts with concentrate H two S O four to give unsaturated hydrocarbon, that is ethene. पक्का पक्का पक्का। कितने टेम्परेचर पे, 170 डिग्री सेल्सियस। इथेनॉल है, पानी निकल जाएगा इसका, यहाँ से ओ एच, यहाँ से एच, और दोनों के बीच में double bond, C H two double bond C H two, that is क्या बन गया, इथीन और प्लस एच टू। यहाँ पे पूछ सकता है एक नंबर का, concentrate H two S O four किसकी तरह काम करता है, dehydrating agent which removes water from ethanol. Very important डाल देना, काफी बार पेपर में आया है।
सबको आ रहा है मेरे बच्चों? पक्का आ रहा है? चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं इथेनॉइक एसिड, एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक, एक और important. Ethanoic acid is also called acetic acid. Clear? एक ही बात है, कॉमन नेम है। एक नंबर का क्वेश्चन ले लीजिए, ये लीजिए। Five to eight percent solution of acetic acid in water is called vinegar. Vinegar, it is a colourless liquid. Vinegar जानते होंगे, सिरका चाउमीन में डाला जाता है। कितने परसेंट होता है? Five to eight percent. When pure ethanoic acid is cooled, जब हम प्योर इथेनॉइक एसिड को ठंडा करते हैं तो it freezes to form a colourless ice like solid, looks like a glacier, एक टापू सा बन जाता है इसका। Due to this pure ethanoic acid is called glacial acetic acid. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पक्का पक्का आएगा। बोलिए ग्लेशियल एसिटिक एसिड मतलब looks like as a glacier और वो प्योर इथेनॉइक एसिड होगा। नेक्स्ट रिएक्शन आ गई, वेरी इंपॉर्टेंट डालेंगे, this is very important, test of carboxylic acid and alcohol, दोनों का टेस्ट होता है, दोनों का ही। एस्टरीफिकेशन ले लीजिए, हंड्रेड परसेंट नाम से पूछी जाती है। An ester is formed by the reaction of an acid and alcohol. जब एक कार्बोक्सिलिक एसिड एक अल्कोहल से रिएक्ट करता है तो एस्टर बन जाते हैं। एस्टर कैसी स्मेल के होते हैं? Sweet smelling substance. C H three C W H carboxylic acid, ethanoic acid, C H three C H two H ethanol. यहाँ से क्या निकलेगा? ओ एच, यहाँ से क्या निकलेगा? एच, जोड़ दो C H three C, okay पक्का। और उल्टा क्या जोड़ा है? C H three C H two, पक्का है, ये गलत दे दिया। C H three C O C H two C H three, clear पक्का। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका नाम सबको आता होगा एथाइल एसीटेट या एथाइल एसीटेट तो कॉमन नेम है और ethyl ethanoate is the IUPAC name, पक्का पक्का। Esters are most commonly formed by the reaction of an acid and alcohol. Esters are used in making perfumes and flavouring agents. एक नंबर का क्वेश्चन ले लीजिए, पक्का आता है पेपर में, वेरी इंपॉर्टेंट है। एक एक लाइन अगर आप इसकी देख रहे हैं ना तो आप देखिए कितना काम आने वाला है। अब जैसे पूछ सकते हैं एस्टर्स का यूज क्या, तो परफ्यूम्स और फ्लेवरिंग एजेंट्स में काम आता है, फ्लेवर्स बनाने के काम आता है। नेक्स्ट आ रही है सपोनिफिकेशन। सपोनिफिकेशन क्या होता है बच्चा लोग को, जो एस्टर्स बने हैं उन एस्टर्स को अगर हम वापस एन ए ओ एच से रिएक्शन करा दें तो वापस से अल्कोहल और सोडियम सॉल्ट और कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाते हैं। This reaction is called saponification, use in the preparation of soap. The most important डाल देना हंड्रेड परसेंट। एस्टरीफिकेशन और सपोनिफिकेशन दोनों आती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। वहाँ पे एस्टर बनने थे, यहाँ पे उल्टा हो जाएगा, जैसे ये रिएक्शन दी हुई है, देखिए देखिए इधर C H three C double O C two H five, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ C H three C double O C two H five plus N A O H, है ना, तोड़ देंगे तो यहाँ से तोड़ेंगे, इधर क्या आएगा आगे वाले हिस्से में C H three C double O N A और प्लस C two H five O H. तो क्या बना? Sodium salt of carboxylic acid and alcohol. और इस हाइड्रोलिसिस को, एल्कलाइन हाइड्रोलिसिस को क्या कहते हैं? सपोनिफिकेशन। हंड्रेड परसेंट ले लीजिए पेपर में, किस काम आती है? सोप बनाने के काम आती है। याद रखिए सोप का बाई प्रोडक्ट क्या होता है, कौन कौन बोलेगा? सोप का बाई प्रोडक्ट क्या होता है? ग्लाइसरॉल। क्या होता है? ग्लाइसरॉल। रिएक्शन विद बेस, आप सभी को पता है एसिड जब बेस से रिएक्शन होती है सॉल्ट ऑफ वाटर बनता है, पक्का। तो जब एथेनॉइक एसिड एन ए से रिएक्शन करेगा तो एन ए ने बोला एस से तो हट जाओ मेरे प्लस से, बन गया C S three C double O N A plus H two. सबको आया सॉल्ट वाटर। सोडियम, इसका नाम सोडियम एसीटेट या सोडियम इथेनॉइड, कुछ भी हो सकता है। ओके, एसीटेट ये पक्का ले लीजिए बोर्ड में, हंड्रेड परसेंट आ रही है। टेस्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड पक्का ले लीजिए, पक्का। क्लियर। और ये देखिए ethanoic acid reacts with carbonate and hydrogen carbonate, bicarbonate भी कहते हैं इसको, bicarbonates to give rise to a salt, carbon dioxide and water. Carbon dioxide gas जो निकलती है दिस, ये ब्रिस्क एफरवेसेंस के साथ निकलती है और लाइम वाटर को क्या कर देगी? मिल्की। तुरंत पता चल जाएगा कि क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड है। ये वाली रिएक्शन आप बोर्ड में ले लीजिए, पक्का आएगी hundred percent. N A S C O three that is sodium bicarbonate, baking soda बोल सकते हैं, this is sodium carbonate, washing soda भी बोल सकते हैं। Clear. Soaps and detergent, and this is the very important topic of this chapter, soaps and detergent. देखते हैं सोप क्या होते हैं। Soap, a soap is the sodium और potassium salt of long chain carboxylic acid. Clear. A soap molecule has two parts, a long hydrocarbon, देखिए C seventeen S thirty five C double O negative N A positive. इसको ऐसे भी बना सकते हैं, डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है सोप की शक्ल का। ओके, तो लॉन्ग तो हाइड्रोकार्बन चेन है इतनी बड़ी, लॉन्ग हाइड्रोकार्बन चेन कैसी है? हाइड्रोफोबिक। हाइड्रोफोबिक मतलब वाटर रिपेलिंग। और जो ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट है ना, सी डबल ओ नेगेटिव जो ये दिख रहा है, this C double O negative N A positive, short ionic part है, वाटर अट्रैक्टिंग है, मतलब हाइड्रोफोबिक है। कैसी है? हाइड्रोफोबिक। पक्का आ रहा है कि नहीं आ रहा है बच्चा लोगों? पक्का है मेरे बच्चों? पक्का आ रहा है? तो बच्चा लोगों, the long hydrocarbon chain is hydrophobic, ऊपर बताया मैंने, वाटर रिपेलिंग, और so the hydrocarbon part is insoluble in water but soluble in oil and grease, सबको पता होगा। The ionic part of soap molecule is hydrophobic, ये लिखा हुआ है, water attracting, so the ionic part is soluble in water. Hydrophilic होना चाहिए, गलत लिखा, इधर हाइड्रोफिलिक, ये है हाइड्रोफोबिक।
Okay, ionic part is but insoluble oil and grease, ये डिफरेंस पूछ सकता है। तो cleansing action of soap important ले लीजिए, इस पर केस स्टडी आ सकती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर? अच्छा लोगों, अब हम पढ़ने जा रहे हैं हंड्रेड परसेंट टॉपिक जो इस साल होना चाहिए, cleansing action of soap. Most dirt is oily in nature and oil does not dissolve in water. सबको पता है ऑयल जो डर्ट होती है चिकनाई लग जाती है, वो ऑयली होती है, ऑयल कभी वाटर में डिजोल्व नहीं होती। तो the ionic end of soap molecule dissolve in water, ionic end तो सोप का डिजोल्व हो गया वाटर में, वाइल द कार्बन चेन, जो लंबी कार्बन चेन थी वो डिजोल्व होगी ऑयल में। Inside water molecule these molecules have a unique orientation that keeps the hydrocarbon portion out of the water. देखिए हाइड्रोकार्बन पोर्शन है वो कहाँ है बच्चा लोगों, वाटर से बाहर है। Okay, this is achieved by forming cluster of molecule in which the hydrocarbon ends are in the interior of the cluster and the ionic ends are on the surface of cluster. देखिए ये सरफेस बन गया, ये डायग्राम जरूर बनाइए आप जब भी क्लींजिंग एक्शन आए। तो यहाँ पे जो आयोनिक पार्ट है वो कहाँ पे, सरकमफ्रेंस पे, सरफेस पर है, और जो हाइड्रोकार्बन पार्ट दिख रहा है बच्चा लोग वो कहाँ पर है आपका बताइए, इंटीरियर, ये है ना हाइड्रोकार्बन पार्ट इंटीरियर में, पक्का। The spherical aggregation of soap molecule in soap solution is called micelle, याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा, पक्का। The oil dirt will be collected in the centre of micelle, क्योंकि अब जो आपका जो हाइड्रोफोबिक पार्ट है ये वाला, this one, ये किसको अट्रैक्ट करेगा, ऑयल को अट्रैक्ट हो जाएगी, और the micelle stain solution as a colloid, और कॉलोइड की तरह बिहेव करती है, will not come together because of ion ion repulsion. और एक नंबर का ए आर बन सकता है टफ। आयन आयन रिपल्सन की वजह से जो आपकी मिसेली होती है वो सॉल्यूशन में रहती है, वो पास पास नहीं आती, क्योंकि यहाँ पे आयन बने हुए हैं, positive negative positive negative, clear. तो thus the dirt suspended in the micelles also easily rinses away. The soap micelles are large enough to scatter light, hence the soap solution appear cloudy. एक नंबर का क्वेश्चन। सोप मिसेलीज होती है वो लाइट को क्या कर देती है बच्चा लोगों को, स्कैटर करती है, क्योंकि वो कॉलोइडल सॉल्यूशन होती है, और कॉलोइड्स टिंडल इफेक्ट्स वो करते हैं, कभी नाइन्थ में पढ़ा हुआ। Hence the soap solution appears cloudy. पक्का एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है, very important. Soap is not suitable for washing clothes, ये ले लो भैया, ये तो पक्का आ गया, पक्का आ गया, इंपॉर्टेंट हंड्रेड परसेंट। सोप्स कभी भी हार्ड वाटर के संग कपड़े धोने के काम नहीं आता, क्योंकि हार्ड वाटर में क्या होते हैं बच्चा लोगों को, कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट्स होते हैं। When soap is use for washing with hard water the foam is formed, इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट बोल दो। Insoluble precipitate is formed with difficulty and an insoluble substance scum is formed. इसे क्या कहते हैं? Scum by the reaction of soap with calcium magnesium ions of hard water. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। डिटर्जेंट के संग ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आती क्योंकि वो हार्ड वाटर के कैल्शियम मैग्नीशियम सॉल्ट से रिएक्ट नहीं करते हैं। क्लियर? नेक्स्ट आ गया डिटर्जेंट्स। एक नंबर का क्वेश्चन, डिफरेंस आ सकता है। डिटर्जेंट्स आर जनरली अमोनियम और sulphonate salts of long chain carboxylic acid. वो क्या थे? सोडियम और पोटेशियम सॉल्ट्स। ये क्या है? अमोनियम और sulphonate salts of long chain carboxylic acid. The charge end of these compounds do not form insoluble precipitate. इनमें स्कम वगैरह नहीं बनता है, इसलिए ये हार्ड वाटर के संग भी काम में आ जाते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट। तो अगर हमें हार्ड वाटर दिया है और हार्ड वाटर और सॉफ्ट वाटर अगर हमें डिस्टिंग्विश करना है कौन सोप है कौन डिटर्जेंट है, तो हमें क्या लेना चाहिए, हार्ड वाटर या सॉफ्ट वाटर? हमें बच्चा लोगों को क्या लेना चाहिए? हार्ड वाटर, क्योंकि सॉफ्ट वाटर के संग तो दोनों झाग दे देंगे, सोप भी दे देगा और डिटर्जेंट भी देगा। हार्ड वाटर लेंगे तो जो झाग दे that is detergent, जो झाग ना दे that is soap. ये डिफरेंस है, पेपर में पूछे जाते हैं। पहला difference, soaps are the sodium salt और potassium salts of long chain carboxylic acid, detergents are ammonium और sulphonate salts of long chain carboxylic acid. Soaps are not suitable for washing when the water is hard. Detergent can be used for washing even when the water is hard. Soaps are biodegradable, very important, or some of the detergents are not biodegradable, very important point. Soaps are relatively weak cleansing action, detergents have a strong cleansing action, very important. सबको आ गया यहाँ तक? पक्का आ गया बच्चा लोगों? पक्का। एक क्वेश्चन है एनसीईआरटी का, बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डालिए इसको। A mixture of oxygen and ethyne is burnt for welding. हमेशा जब भी मिक्सचर लेते हैं, इथाइन आपको पता है वेल्डिंग के काम आती है, गैस वेल्डिंग देखी होगी आपने, चश्मा पहन के, अ, वेल्डर करते हैं, तो ऑक्सीजन इथाइन ले सकते हैं, बट हम क्या बिना सर इथाइन और एयर ले सकते हैं? इथाइन और एयर, इथाइन और एयर नहीं ले सकते। क्वेश्चन, एयर लेंगे, air is not use for welding purpose because burning of ethyne in air produces sooty flame. पहली बात तो सूटी फ्लेम होगी, ओके, क्यों? क्योंकि air contain less percentage of oxygen और एयर में बहुत कम परसेंटेज होती है ऑक्सीजन की, इसलिए कैसा होगा बच्चे लोगों, इनकम्प्लीट कंबशन होगा और सूटी फ्लेम पैदा होगी और जो कि मेल्ट करने के काम नहीं आ सकती मेटल्स को, जिससे कि वो जुड़ जाए। एक नंबर का अच्छा क्वेश्चन, सबको आया कि नहीं आया? पूछेगा एक क्वेश्चन बताइए, मैं देखता हूँ कौन कौन बताया। जो मिसेली अभी बनाई थी वो वाटर के संग बनी थी, क्या मिसेली इथेनॉल के साथ भी बनती हैं? यस और नो बताएंगे। चलिए पक्का सबको आया बच्चा लोगों, पक्का आया कि नहीं आया? तो डायमंड और ग्रेफाइट आप खुद पढ़ लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए इस तरह से पूरा चैप्टर हमने एक सेशन में ख़त्म किया और एक भी लाइन अब आपको बाहर नहीं आने वाली, सबको आ गया कि नहीं आ गया। अब इसके हम करेंगे क्वेश्चन आंसर नेक्स्ट सेशन में। तो कार्बन कंपाउंड सबको समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पक्का बोलो बच्चों, तो बोलो बाबा अम्मा की जय। अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में स्प्रेड अप करिए। ओके बच्चा लोगों, बोलो बाबा अम्मा की जय। गुड नाइट, खूब सारा पढ़िए, बाय बाय।